आज हम मुरमुरे का बहुत ही टेस्टी चटपटा नाश्ता बनाएँगे। इस नाश्ते को बनाने के लिए आपको बहुत ज़्यादा तेल की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि सिर्फ एक चम्मच तेल में इस नाश्ते को आसानी से बना सकते हैं। ये नाश्ता बनाना बहुत ही आसान है। अगर आप एक बार बनाएँगे तो बार बार बनाने का मन करेगा, क्योंकि खाने में बहुत ही टेस्टी है।
नमस्कार, आप सभी के मेरे चैनल पर स्वागत है। तो चलिए हम रेसिपी बनाना शुरू करते हैं।
नाश्ते को बनाने के लिए यहाँ पर हमने एक कप मुरमुरा लिया है। सबसे पहले मुरमुरे को हम भिगोएंगे। मुरमुरे को हम एक बड़े बर्तन में डालेंगे और इसमें लगभग एक कप पानी डालकर भिगो देते हैं। मुरमुरे को पाँच मिनट के लिए भिगो कर रखेंगे, जिससे फूल जाए। पाँच मिनट बाद पानी से निकाल कर मुरमुरे को पीसेंगे। आप देख सकते हैं मुरमुरा फूल गया है। अब मुरमुरे को हम पानी से छान कर जार में डालेंगे। पूरे मुरमुरे को हम जार में डालेंगे। इसी में हम डेढ़ कप सूजी को डालेंगे। पहले एक कप सूजी डाल देते हैं। इसके बाद इसी में एक कटोरी दही को डालेंगे। ये लगभग एक कप दही है। अब इसी में आधा कप सूजी और डालेंगे। अब इसी में पानी डालकर इसको पीसकर बैटर बनाएंगे। पीसने के बाद आप देख सकते हैं इस तरह का बैटर है, लेकिन बैटर पूरी तरह से तैयार नहीं है। अब इसको हम एक बड़े बर्तन में निकाल कर रखेंगे। पूरे बैटर को हम बर्तन में निकालेंगे। जो जार में बैटर लगा है इसमें थोड़ा सा पानी डालकर निकाल लेते हैं। लगभग आधा कप पानी डालेंगे, जिससे बैटर जो जार में लगा है वो निकल जाए। पानी को हम बैटर में अच्छे से मिलाएंगे। अब इसको हम 10 मिनट के लिए ढक कर रखेंगे, जिससे बैटर अच्छे से फूल कर सेट हो जाए। तब तक हम आलू तैयार करेंगे। गैस पर हमने पैन रख दिया है। अब इसमें एक बड़े चम्मच तेल डालकर गरम करेंगे। तेल गरम हो गया है। अब इसमें आधी छोटी चम्मच राई डालेंगे, आधी छोटी चम्मच जीरा डालेंगे। राई जीरा को पहले हम अच्छे से भूनेंगे, जिससे राई में कच्चापन न रहे। राई जीरा भुन गया है। अब इसमें एक कटा हुआ प्याज डालेंगे, दो कटी हुई हरी मिर्च को डालेंगे, थोड़ा सा करी पत्ता डालेंगे। प्याज और हरी मिर्च को चलाते हुए भूनेंगे, ज़्यादा नहीं, बस हल्का से भूनेंगे, जिससे प्याज भुनने के बाद नरम हो जाए। अब इसमें हम आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। मसाले को प्याज में मिलाएंगे। अब इसमें हम तीन उबले हुए आलू डालेंगे। आलू को हमने तोड़ कर लिया है। अब आलू को मैश करते हुए प्याज मसाले में मिलाएंगे, जिससे नीचे से प्याज जले न।
अब इसी में थोड़े मसाले और डालेंगे। आधी छोटी चम्मच गरम मसाला डालेंगे। आधी छोटी चम्मच आमचूर पाउडर डालेंगे। आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे। आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर। नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। इसके बाद थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे। अब सारे चीज़ों को आलू में मिलाते हुए दो से तीन मिनट तक भूनेंगे, जिससे आलू में नमक मसाला मिल जाए। आलू को जो बड़े बड़े ढोके हैं, इसको हम फोड़ते जाएँगे। आलू थोड़ा सूखा लग रहा है तो इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे। ध्यान रहे, अगर आपके आलू गीले हैं तो उसमें पानी न डालें। अगर आलू सूखा है तभी पानी डालें। पानी डालने के बाद ज़्यादा नहीं, इसको हम दो मिनट तक और भूनेंगे। अब आलू को भूनकर हमने तैयार कर लिया है। गैस को हम बंद करेंगे और आलू को एक प्लेट में निकालेंगे। अब पैन को हटाकर गैस पर हम कढ़ाई को रखेंगे। कढ़ाई में लगभग आधा लीटर पानी डालेंगे। अब कढ़ाई के ऊपर हम ढक्कन लगाकर पानी को छोड़ देते हैं गर्म होने के लिए। तब तक हम बैटर को तैयार करेंगे। सूजी फूलने के बाद बैटर गाढ़ा हो गया है। अब इसी में नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। थोड़ा सा पानी डालकर नमक को अच्छे से मिला लेते हैं। अब बैटर को हम दो बर्तन में करेंगे। आधा आधा बैटर हम दो बर्तन में कर लेते हैं। अब इसी में आधी छोटी चम्मच इनो डालकर मिलाएँगे। थोड़ा सा पानी डालेंगे और अच्छे से मिला लेते हैं। इनो डालने से ये नाश्ता फूला फूला मुलायम बनेगा। आप चाहें तो इसकी जगह बेकिंग सोडा डाल सकते हैं, उससे भी नाश्ता फूला फूला बनेगा। इनो को हमने अच्छे से मिला लिया है। अब इसको एक बर्तन में डालकर सेट करेंगे। तो इसी बर्तन में हम नाश्ते को बनाएँगे। पहले इसमें अच्छे से तेल लगाएँगे। अब जो बैटर में हमने इनो मिलाया है, पूरे बैटर को बर्तन में डालेंगे और एक बराबर फैलाकर सेट करेंगे। अब इसको हम पकाएँगे। चलते हैं गैस की तरफ़। यहाँ पर पानी अच्छे से गर्म हो चुका है। अब कढ़ाई के अंदर हम स्टैंड को रखेंगे। स्टैंड को हम पलट कर रखेंगे, जिससे बर्तन आसानी से बैठ जाए। अब कढ़ाई के ऊपर हम ढक्कन लगाएँगे और इसको तीन से चार मिनट तक पकाएँगे, जिससे पककर टाइट हो जाए। गैस को हमने मीडियम में किया है। चार मिनट के बाद ढक्कन हटाकर देख लेते हैं। इसमें हम चाकू डालकर चेक करेंगे। आप देख सकते हैं ये अच्छे से पक चुका है। अब हम बर्तन को बाहर निकालेंगे। यहाँ पर हमने जो आलू भुना है, अब इसके ऊपर से आलू का लेयर लगाएँगे। पूरे बर्तन में एक बराबर से आलू लगा देते हैं, जिससे नीचे वाला लेयर कवर हो जाए। आलू लगाने से ये नाश्ता बहुत ही चटपटा बढ़िया बनेगा, खाने में भी टेस्टी लगेगा। आलू को हमने अच्छे से लगा दिया है।
अब यहाँ पर जो आधा बैटर बचा है, अब इसी में आधी छोटी चम्मच इनो डालकर मिलाएंगे। थोड़ा सा पानी डालकर अच्छे से मिला लेते हैं। अब पूरे बैटर को हम आलू के ऊपर डालकर कवर करेंगे। आलू को हमने एक बराबर फैलाकर सेट कर लिया है। अब इसके ऊपर से बैटर डालकर फैलाएंगे। अब इसके ऊपर थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। अब इसको हम फिर से पकाएंगे। चलते हैं गैस तरफ। पानी अच्छे से गर्म है तो अब इसी के ऊपर बर्तन को रखेंगे और इसको 10 से 12 मिनट तक पकाएंगे। कढ़ाई के ऊपर ढक्कन लगाएंगे और गैस को मीडियम में करेंगे। लगभग 10 मिनट पकाने के बाद अब इसको हम चाकू डालकर चेक करेंगे। चाकू अगर साफ निकले तो समझ लीजिए पक गया है। आप देख सकते हैं चाकू एकदम साफ निकला है, यानी ये पक चुका है। अब इसको हम कढ़ाई से बाहर निकाल कर ठंडा करेंगे। जब बर्तन पूरी तरह से ठंडा हो जाएगा तब हम नाश्ते को बाहर निकालेंगे। अब ये पूरी तरह से ठंडा हो गया है तो अब इसको हम बर्तन से बाहर निकाल लेते हैं। तो स्पेचुला की मदद से इसको हम छुड़ा देते हैं। अब नाश्ते को हम पलट कर निकाल लेते हैं। आप देख सकते हैं कितने आसानी से नाश्ता बाहर निकल गया है और कितना बढ़िया ये नाश्ता बना है। बहुत ही मुलायम स्पंजी नाश्ता है। अब इसको हम छोटे-छोटे पीस में काटेंगे। काटने के बाद आप देख सकते हैं कितना बढ़िया लग रहा है। ये मुरमुरे का नाश्ता हमारा खाने के लिए तैयार है। इस नाश्ते के साथ हमने नारियल और मूंगफली का चटनी बनाया है। इस चटनी के साथ यह नाश्ता खाने में बहुत बढ़िया लगता है। तो आप भी इस तरह से मुरमुरे सूजी का नाश्ता घर पर ज़रूर बनाएं। ये बहुत ही आसान और पेट भरने वाला नाश्ता है। इसको आप एक बार बनाकर खा लेंगे तो दिन भर भूख नहीं लगेगी और स्वाद भी इतना बढ़िया है। एक बार अगर बनाएंगे तो बार बार बनाने का मन करेगा।